Hello everyone, welcome to my channel MEDICO MAM. जैसा कि हम पहले से ही जो LABORATORY TECHNICIAN COMPETATIVE EXAM है उसके MCQs की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है हमने। इससे पहले दो पार्ट मैं अपलोड कर चुकी हूँ। ये हमारी सीरीज़ का थर्ड पार्ट है और टॉपिक हमारा वही सेम है, HAEMATOLOGY। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से टाइम मिल सके। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। आज के सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, biconcave shape of RBC is maintained by which protein. ठीक है, आपको इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। सबसे पहले तो हम ये जान लें कि जो आरबीसी की शेप होती है वो कैसी होती है, बाइकॉनकेव शेप की होती है, जैसा कि आपको इसमें फिगर में दिख रहा है। अब ये तो आपको पता ही होगा कि जो बाइकॉनकेव और बाई कॉन्वेक्स किस तरह की शेप होती है। हमने ये जो नाइन टेंथ में पढ़ते थे उस टाइम ये लेंस का जो चैप्टर होता है उसमें ये अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर रखा था कि जो लेंस होता है वो टू टाइप्स के होते हैं, कॉन्वेक्स और कॉनकेव। तो बाई का मतलब होता है दोनों साइड से, ठीक है। तो जो कॉनकेव शेप की होती है वो आरबीसीज किसकी वजह से होती है? आपके ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन ए है एल्बुमिन प्रोटीन की वजह से होती है, या स्पेक्ट्रिन प्रोटीन की वजह से होती है, या ग्लोबुलिन प्रोटीन की वजह से, या माइक्रोफिलामेंट की वजह से होती है। इन चार ऑप्शंस में से सही ऑप्शन क्या है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स जरूर करें। तो इसका आंसर क्या है मैं बता देती हूँ। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी है स्पेक्ट्रिन। ठीक है, स्पेक्ट्रिन की वजह से क्या होता है, आरबीसीज की जो शेप होती है वो बाइकॉनकेव शेप की होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, haemopoietic site in foetus is. ठीक है, हीमोपोइटिक साइट किसको बोलते हैं? सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए आपकी कि ऐसी साइट जो क्या फॉर्मेशन करती है, ब्लड का फॉर्मेशन करती है, उसको हम क्या बोलते हैं, हीमोपोइटिक साइट बोलते हैं। ठीक है, और प्रोसेस बोलते हैं इसको। तो जो फीटस होता है उसमें कहाँ पर ब्लड का फॉर्मेशन होता है? ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन चार है, लीवर में होता है, या फिर स्प्लीन में होता है, या बोन मेरो में होता है, या thymus में होता है। तो एक एक ऑप्शन आपको मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। स्प्लीन, स्प्लीन में तो होगा ही नहीं। स्प्लीन में क्या होता है, आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन होता है। ठीक है, इसको स्प्लीन को एक नाम और बोलते हैं कि आरबीसीज का जो कब्रगाह होता है उसको क्या बोलते हैं, स्प्लीन बोलते हैं। नेक्स्ट है बोन मेरो। बोन मेरो में एडल्ट में क्या होता है कि ब्लड का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा thymus.
thymus में मैंने जो पिछले वीडियो है उसमें भी बताया कि thymus को क्या बोलते हैं, जो टी लिम्फोसाइट्स होती है वहाँ उसका मैचुरेशन कहाँ पर होता है, thymus में होता है। तो अब हमारा जो ऑप्शन बचा है वो क्या है, ऑप्शन ए है लीवर। लीवर के अंदर ही क्या होता है, हीमोपोइटिक साइट होती है फीटस के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट जब फीटस से वो क्या हो जाता है, कन्वर्ट होकर के एडल्ट में या फिर बन जाता है, तो उसमें जो आरबीसीज का प्रोडक्शन होता है वो कहाँ होने लग जाता है, boneMarrow में होने लग जाता है, ठीक है। तो इसका हमारा जो आंसर होगा वो होगा लीवर, ए ऑप्शन, ठीक है। I think आपको ये समझ में आ गया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, सॉरी क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है कलर ऑफ हीमोसिडेरिन is, ठीक है। हीमोसिडेरिन का जो कलर होता है वो कौन सा होता है? तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए हीमोसिडेरिन आखिर होता क्या है। हीमोसिडेरिन होता है आयरन का स्टोरेज फॉर्म। जब हीम का क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है, तो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, आयरन में और बिलीवर्डिन में कन्वर्ट होता है। तो इसमें से जो आयरन स्टोर होता है टिश्यूज में क्या हो जाता है, जो एक्स्ट्रा आयरन होता है वो क्या हो जाता है, स्टोर होता है। तो उस आयरन को जो स्टोर होता है वो क्या बोलते हैं उसको हम, हीमोसिडेरिन कहते हैं। तो उसका कलर कौन सा होता है, ब्लैक होता है, ब्राउन होता है, या ऐश कलर का होता है, या रेड कलर का होता है, ठीक है। आप आसानी से देखकर, फिगर देखकर के आप आसानी से पता लगा सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा ब्राउन कलर का, ठीक है। हमारा ऑप्शन है बी, ठीक है। ये फिगर मैंने इसलिए आपको समझाने के लिए दे रखा है कि जब जो आयरन होता है वो स्टोरेज होता है तो इस तरह से क्या साइन सिम्टम दिखाई देते हैं बॉडी के अंदर जिसमें ये डिजीज होती है, ठीक है। तो आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं question number four. Question number four है आपके स्क्रीन पर, थिकनेस ऑफ आरबीसीज। आरबीसीज की जो थिकनेस होती है, इससे पिछले वाला जो क्वेश्चन था उसमें मैंने क्या बताया था आपको कि जो आरबीसी होती है वो क्या होती है, बाइकॉनकेव शेप की होती है, ठीक है। इस तरह से आपको फिगर में भी दिख रखा है। इस तरह से ये आरबीसीज होती है, ये डब्ल्यूबीसीज और ये प्लेटलेट्स वगैरह होती है, ठीक है। इसमें ये ब्लड के कंपोनेंट्स होते हैं। इसमें पूरा एक्सप्लेन और कर देती हूँ मैं आपको। इसका जो टॉप व्यू है आरबीसी इस तरह से दिखाई देती है, ठीक है। अगर हम इसको साइड से देखें तो हमें किस तरह से दिखाई देगी, इस तरह से दिखाई देगी। यहाँ से जब साइड से हम देखेंगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी जो लेंथ होती है वो कितनी होती है, सेवन पॉइंट, डायमीटर बोल सकते हैं हम इसका। इसका जो डायमीटर होता है क्या होता है, सेवन पॉइंट फाइव माइक्रोमी होता है। नेक्स्ट है इसका, अब आ जाते हैं इसकी थिकनेस, इसकी मोटाई, इसकी जो आरबीसी की जो मोटाई है वो कितनी होती है, टू पॉइंट जीरो माइक्रोमी होती है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, तो आंसर भी आपके सामने ही है, आप आसानी से दे सकते हैं इसका आंसर। आंसर क्या होगा इसका, ऑप्शन है हमारा ए, टू माइक्रो म्यू इसकी थिकनेस होती है किसकी? आरबीसीज की। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर हमारा फोर कंप्लीट हो गया यहाँ पर। इसके बाद अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ना question number five is the formation of haemoglobin कहाँ होता है? ठीक है, आरबीसीज का, सॉरी हीमोग्लोबिन का जो फॉर्मेशन है वो कहाँ होगा? ऑप्शन ए है आपका राइबोसोम्स में होता है, या गोल्जी अपरेटस में होता है, या फिर माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, या फिर इन सभी में होता है। ठीक है, अब बताइए किसका आंसर क्या होगा। अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स जरूर करते रहें। इस तरह से क्या होगा, आपकी भी प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी। तो बताइए इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर होगा, आंसर हमारा सी, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया या साइटोसोल, जिसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, ये हो गया हमारे question number five. I think यहाँ तक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आपको अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, आपको लग रहा है कि हमारे लिए एग्जाम के लिए अच्छे हैं, यूजफुल हैं, तो आप चैनल को ज़रूर लाइक करें। आपका लाइक he मेरे लिए मोटिवेशन है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Question number six, bone marrow components are. Bone marrow के जो कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, किन किन से मिलकर के बनी होती है ये बोन मेरो का फंक्शन आपको पता ही है सभी को, ये क्या करता है, ब्लड फॉर्मेशन का काम करती है। इसमें कौन कौन सी सेल होती है बोन मेरो के अंदर, तो आपके सामने ऑप्शन है एरेथ्रॉइड सेल्स होती है, माइलोइड सेल्स होती है, लिम्फोइड सेल्स होती है, या ऑल ऑफ the above होती है। ठीक है, तो I think आपको इनका आंसर पता ही है, आंसर होगा इसका ऑल ऑफ the above. ठीक है, इस तरह से आप इस फिगर को देखकर भी समझ सकते हैं ये क्या होती है, ब्लड स्टेम सेल। ठीक है, ब्लड स्टेम सेल को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, टू पार्ट्स में। ये होती है लिम्फोइड स्टेम सेल और ये होती है माइलोइड स्टेम सेल। जो माइलोइड स्टेम सेल होती है वो किसका फॉर्मेशन करती है, स्टेम सेल क्या बोल सकते हैं इसको, डॉटर सेल बोल सकते हैं। ठीक है, किसकी डॉटर सेल्स होती हैं ये, आरबीसी डब्ल्यूबीसी की, जो ब्लड सेल्स की। ठीक है, ये जो ब्लड सेल्स है आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स, उसकी जो डॉटर सेल होती है उसको बोलते हैं माइलोइड स्टेम सेल। अब ये किस किस का जो फॉर्मेशन करती है, एक तो माइलोब्लास्ट का करती है, इसके बाद प्लेटलेट्स का करती है और रेड ब्लड सेल्स, या हम कह सकते हैं उसको इरेथ्रॉइड सेल। माइलोइड जो माइलोब्लास्ट सेल है वो क्या किसमें डिवाइड हो जाती है, डब्ल्यूबीसी के अंदर जो इसका निर्माण करती है, इओसिनोफिल्स है, न्यूट्रोफिल्स है, बेसोफिल्स है, जिसको क्या बोलते हैं हम, ग्रेनुलोसाइट्स भी बोलते हैं। ठीक है, ग्रेनुलोसाइट मतलब इसमें ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं, एक होती है एग्रेनुलोसाइट्स। ठीक है, नेक्स्ट है ये लिम्फोइड जो स्टेम सेल होती है, वो किसमें, किसकी होती है ये? जो लिम्फोब्लास्ट होती है उसकी डॉटर सेल्स होती है, जिससे क्या बनते हैं, बी लिम्फोसाइट्स है, टी लिम्फोसाइट्स हैं और नेचुरल किलर सेल होती है, ठीक है। ये सारी क्या होती है, व्हाइट ब्लड सेल्स होती है। ये क्या होती है, ग्रेनुलोसाइट्स, और ये, ये एग्रेनुलोसाइट्स होती है, ठीक है। इस तरह से क्या होती है, ये बोन मेरो में इनका फॉर्मेशन होता है। तो इसमें हमारा आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ the above होगा, ठीक है। ये मैंने आपको फिगर इसलिए दे रखा है कि ताकि आपको मैं इसमें और अच्छे डीप में इसको एक्सप्लेन कर सकूं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, blood cells that defend against bacterial and fungal infection. जब हमारी बॉडी में किसी भी बैक्टीरियल या फंगल का इन्फेक्शन हो जाता है तब हमारी बॉडी में कौन सी ऐसी ब्लड सेल्स है जो डिफेंस का काम करती है, जो उनसे लड़ने का काम करती है। आपको तो ये तो पता ही है कि हमारी बॉडी में क्या होती है, तीन टाइप की सेल्स होती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी नेक्स्ट स्लाइड में आने वाला है, ठीक है, आपको इसी में इसका आंसर मिल जाएगा, उसमें आसानी से आप उसका आंसर दे सकते हैं कि जो बॉडी में क्या होती है, ब्लड सेल्स होती है, कितनी होती है, red blood, white blood cells होती है, प्लेटलेट्स ये होती है, ठीक है। तो बॉडी में ऐसी कौन सी सेल है जो बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन से लड़ने में क्या करती है, हेल्प करती है। तो आप बताइए इनमें कौन सी है, ठीक है। ये तो पता ही है व्हाइट ब्लड सेल्स होती है, ठीक है। व्हाइट ब्लड सेल्स का भी कौन सा पार्ट होता है, कई टाइप्स होते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स के, ईओसिनोफिल्स होता है, बेसोफिल्स होती है, न्यूट्रोफिल्स होती है, ठीक है, और लिम्फोसाइट्स होती है, टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट्स होती है। ये भी क्या होती हैं, सब व्हाइट ब्लड सेल्स के ही क्या होते हैं, पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो इनमें से कौन सा इसका आंसर होगा, ऑप्शन ए ईओसिनोफिल होगा, या न्यूट्रोफिल्स है, या टी लिम्फोसाइट्स है, या बी लिम्फोसाइट्स है। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकती है। तो इसका आंसर मैं बता देती हूँ आपको, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल है वो क्या करती है, जब भी हमारी बॉडी में किसी भी फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उस टाइम ये क्या करती है, डिफेंस का काम करती है, उनसे अगेंस्ट उनको क्या करती है, किल करने का काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं ना, क्वेश्चन नंबर एट है ट्रू अबाउट मैक्रोफेजेस। मैक्रोफेजेस के बारे में क्या सही है, ठीक है। मैक्रोफेजेस आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं मैक्रोफेजेस। मैक्रोफेजेस हम क्या बोल सकते हैं, दो वर्डों से मिलकर बना है, मैक्रो और फेज। मैक्रो मीन्स होता है लार्ज, ठीक है, फेज, ठीक है, ईटर मतलब लार्ज ईटर बोल सकते हैं इसको, जो क्या करता है कि जो फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं, पैथोजेंस होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, उनका क्या करता है, ये भक्षण करता है, ठीक है, उनको एनगल्फ करने का काम करते हैं, उनको बोलते हैं मैक्रोफेजेस।
फिर हमको बोल सकते हैं फेगोसाइटोसिस भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इनमें से मैक्रोफेजेस के लिए क्या बात सही है? ऑप्शन ए है आपका macrophages are found in lated phase, late phase of inflammation. Inflammation की लेट फेज में पाए जाते हैं, ठीक है। जब भी बॉडी में किसी तरह का इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसकी जो लास्ट फेज होती है उसमें क्या होते हैं, मैक्रोफेजेस पाए जाते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन बी है histiocytes, Kupffer cells and osteoclast are the example of macrophages, ठीक है। हिस्टो, हिस्टोसाइट सेल्स होती हैं, कुफर सेल्स, कुफर सेल्स किसमें पाई जाती हैं, लीवर में पाई जाती है, ठीक है। ये भी क्या होती है, वो फेगोसाइटिक सेल्स होती है, मैक्रोफेजेस ही होती है। इसके अलावा हिस्टोसाइट सेल होती है, वो भी क्या होती है, मैक्रोफेजेस होती है। और ऑस्टियोक्लास्ट सेल, ऑस्टियोक्लास्ट सेल क्या होती है, जो क्या होती है, बोन को, ये एक हेल्दी बोन को डेवलप करने के वाली जो सेल होती है उसको बोलते हैं ऑस्टियोक्लास्ट सेल। तो ये सभी एग्जाम्पल हैं मैक्रोफेजेस के, तो बिल्कुल सही बात है ये जो ये सारी जो है सेल वो क्या है, मैक्रोफेजेस के ही एग्जाम्पल हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हिस्टोसाइट सेल है और कुफर सेल्स है और ऑस्टियोक्लास्ट सेल है, ठीक है। तो ये सब एग्जाम्पल किसके हैं, मैक्रोफेजेस के हैं। तो हमारा जो इसका ऑप्शन होगा वो क्या होगा, अब तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हो, इसका आंसर होगा सी, ठीक है, both A and B. Now next question, question number nine है हमारा, cellular element of blood cell. जो ब्लड होता है उसके कितने सेलुलर एलिमेंट्स पाए जाते हैं, बताइए आप। इसमें तीन है, ठीक है, या फिर फाइव, सेवन या सिक्स है। सेलुलर एलिमेंट पता होना चाहिए आपको कौन कौन से होते हैं ब्लड के, ब्लड किन किन से मिलकर के बना होता है। तो मैंने आपको पहले ही आपको बता दिया है इसका कि जो ब्लड होता है उसके तीन एलिमेंट्स होते हैं मेनली। कौन कौन सी होती है, कौन सी सेल्स होती हैं, तीन तरह की होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, ठीक है, और रेड ब्लड सेल्स होती हैं और प्लेटलेट्स होती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आसानी से बता सकते हो तो आप, ऑप्शन ए है इसका सही आंसर, तीन सेलुलर एलिमेंट्स होते हैं इसमें, ठीक है। आपको क्वेश्चन इजी लग रहे होंगे, लेकिन कई बार क्या है इसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो सेलुलर एलिमेंट्स हैं ब्लड के वो कितने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये मैंने आपको जो क्वेश्चन लिया ये फैक्ट के हिसाब से लिया है, ठीक है। ये वैल्यूज हैं किसकी, रेटिकुलोसाइट काउंट की। रेटिकुलो-, reticulocyte count in adult, adult में जो इसकी वैल्यू होती है नॉर्मली कितनी होती है, 0.2 से 2% होती है, या 2 से 4% होती है, या 4 से 8 होती है, 8 से 9 होती है, ठीक है। अगर आप रेटिकुलोसाइट काउंट के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं कि इस टेस्ट को कैसे परफॉर्म किया जाता है, तो आप <clears throat> इसकी वीडियो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसकी वीडियो मैंने बना रखी है और अच्छी तरह से इसको डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है। इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाकर के इस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो आप इसका आंसर बताइए मेरे को। क्वेश्चन नंबर टेन का reticulocyte count in adult, adult में कितनी वैल्यू होती है इसकी? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए 0.2 से 2% रेटिकुलोसाइट काउंट होती है। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक। आज के क्वेश्चन आपको कैसे लगे? अगर आपको क्वेश्चन पसंद आए हैं तो आप इसे लाइक करें और शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके बाद नेक्स्ट जो वीडियो है मैं HAEMATOLOGY का ही एक पार्ट और लेके आऊँगी, पार्ट फोर। उसमें भी अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होंगे और आपके एग्जाम में वो बहुत ही बेनिफिट होने वाले हैं आपके लिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you for watching my video.